मधुसूदन, मैं आपके प्रति प्रेम होने के कारण और आप मेरे सखा हैं, इस नाते से मैं आपसे अपना दुख प्रकट करूंगी, क्योंकि दिव्य और मानव जगत में जितने भी प्राणी हैं उन सबके ईश्वर आप ही हैं। भगवान कृष्ण, मेरे जैसी स्त्री जो कुंती पुत्रों की पत्नी, आपकी सखी और धृष्टद्युम्न जैसे वीर की बहन है, वो क्या किसी भी सभा में केश से पकड़कर घसीट कर लाई जा सकती है? मैं रजस्वला थी, मेरे कपड़ों पर रक्त के छींटे थे, शरीर पर एक ही वस्त्र था और लज्जा और भय से मैं थर-थर कांप रही थी। उस दशा में मुझ दुखी अबला नारी को कौरवों की सभा में घसीट कर लाया गया था और भरी सभा में राजाओं की मंडली के बीच अत्यंत रक्तस्राव होने के कारण मैं रक्त से भीगी जा रही थी। उस अवस्था में मुझे देखकर धृतराष्ट्र के पापात्मा पुत्रों ने जोर जोर से हंसकर मेरी हंसी उड़ाई थी। मधुसूदन, हे कृष्ण, पांडवों, पांचालों और वृष्णि वंशी वीरों के जीते जी धृतराष्ट्र के पुत्रों के ने दासी भाव से मेरा उपभोग करने की इच्छा प्रकट की थी। कृष्ण, मैं धर्मत भीष्म और धृतराष्ट्र के पुत्रों की पुत्रवधू हूँ, तो भी उनके सामने ही बलपूर्वक दासी बन गई। मैं तो संग्राम के श्रेष्ठ इन महाबली पांडवों की निंदा करती हूँ जो अपनी धर्मपत्नी को शत्रुओं द्वारा सताई जाती हुई देख रहे थे। सखा, भीमसेन के बल को धिक्कार है, अर्जुन के गांडीव को भी धिक्कार है, जो उन नार नरा धर्मों और मुझे अपमानित होती हुई देखकर भी सहन कर रहे थे। सत्पुरुषों द्वारा सदा आचरण में लाया हुआ यह धर्म का सनातन मार्ग है कि निर्बल पति भी अपनी पत्नी की रक्षा करते हैं। पत्नी की रक्षा करने से अपनी संतान सुरक्षित होती है और संतान की रक्षा होने पर अपने आत्मा की रक्षा होती है। अपनी आत्मा ही स्त्री के गर्भ से जन्म लेती है, इसलिए वह जाया कहलाती है। पत्नी को भी अपने पति की रक्षा इसलिए करनी चाहिए कि यह किसी भी प्रकार मेरे उदर से जन्म ग्रहण करे। ये अपनी शरण में आने पर कभी किसी का भी त्याग नहीं करते, किंतु इन्हीं पांडवों ने मुझे शरणागत अबला पर तनिक भी दया नहीं की। जनार्दन, इन पांच पतियों से उत्पन्न हुए मेरे महाबली पांच पुत्र हैं। उनकी देखभाल के लिए भी मेरी रक्षा की आवश्यकता थी। युधिष्ठिर से प्रतिविंध्य, भीमसेन से सुतमोम, अर्जुन से श्रुतिकीर्ति, नकुल से शतानीक और पांडव से छोटे सहदेव से श्रुतकर्मा का जन्म हुआ। ये सभी कुमार सच्चे पराक्रमी हैं। कृष्ण, आपका पुत्र प्रद्युम्न जैसे शूरवीर है, जैसे ही मेरे महारथी पुत्र भी हैं। ये धनुर्विद्या में श्रेष्ठ, शत्रुओं द्वारा युद्ध में अजेय, तो भी मैं दुर्बल धृतराष्ट्र पुत्रों द्वारा अत्याचार कैसे सहन करते हैं? अधर्म से सारा राज्य ग्रहण कर लिया, सब पांडवों को दास बना दिए गए और मैं एक वस्त्र धारिणी रजस्वला होने पर भी सभा में घसीट कर लाई गई। मधुसूदन, अर्जुन के पास जो गांडीव धनुष है उस पर अर्जुन, भीम तथा आपके सिवा कोई दूसरा प्रत्यंचा भी नहीं चढ़ा सकता। कृष्ण, भीमसेन के बल को धिक्कार है, अर्जुन के पुरुषार्थ को भी धिक्कार है, जिनके होते हुए दुर्योधन इतना बड़ा अत्याचार करके दो घड़ी भी जीवित रह पा रहा।
मधुसूदन, पहले बाल्यावस्था में जबकि पांडव ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए अध्ययन में लगे हुए थे, किसी भी से भी हिंसा नहीं करते थे, जिस दुष्ट ने इन्हें इनकी माता के साथ राज्य से बाहर निकाल दिया था, जिस पापी ने भीमसेन के भोजन में नूतन तीक्ष्ण परिणाम में अधिक और रोमांचकारी कालकूट नामक विष मिला दिया था, महाबाहु नरश्रेष्ठ जनार्दन, भीमसेन की आयु शेष थी, इसलिए वह घातक विष अन्य के साथ पच गया और उसने कोई विकार उत्पन्न नहीं किया। इस प्रकार दुर्योधन के अत्याचारों को कहाँ तक गिनाया जाए? बताओ सखा, बोलो, मुझे बताओ, क्या ये सही था? धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें।